Hello students, I am Neeraj Kumar. Online classes में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं वायुमंडल और वायुमंडल का संगठन। तो वायुमंडल क्या होता है? वायु का वह आवरण जो पृथ्वी के चारों ओर फैला है, वायुमंडल या एटमॉस्फेयर कहलाता है। तो वायु का वह आवरण जो पृथ्वी के चारों ओर फैला है, क्या कहलाता है? वायुमंडल कहलाता है। देखिए यहाँ पे एक परिभाषा है पर्यावरण और वायुमंडल में थोड़ा सा अंतर है। पर्यावरण क्या होता है? वह कोई भी वस्तु जो हमारे चारों ओर विद्यमान है, पर्यावरण कहलाता है। जबकि वातावरण क्या है? गैसों का वह आवरण जो पृथ्वी के चारों ओर फैला है, वायुमंडल कहलाता है। ठीक है, दूसरे शब्दों में कहें तो कि पृथ्वी के चारों ओर फैले गैसीय आवरण को वायुमंडल कहते हैं। इसके अध्ययन को जलवायु विज्ञान कहते हैं। किसके अध्ययन को? वायुमंडल के अध्ययन को क्या कहते हैं? जलवायु विज्ञान कहते हैं। इसके अंतर्गत वायुमंडलीय दशाओं जैसे कि वायुदाब, तापमान, आर्द्रता, वर्षा आदि का अध्ययन किया जाता है। इसके आधार पर विश्व के अनेक जलवायु प्रदेश निर्धारित होते हैं। वायुमंडल गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी पर टिका हुआ है। एक परिभाषा है मोंक हाउस के अनुसार वायुमंडल गैस की एक पतली परत है जो गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी के साथ लगी हुई है, अर्थात टिकी हुई है। तो मोंक हाउस जी ने क्या बताया है कि वायुमंडल में गैस की एक पतली परत जो गुरुत्वाकर्षण के साथ गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी पर टिकी हुई है, क्या कहलाता है? वायुमंडल कहलाता है। ठीक है, तो वायुमंडल में जो गैसें हैं वो लगभग रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन गैसें होती हैं। इसमें बहुत सारी गैसें पाई जाती हैं। कुछ गैसें हमारे लिए जीवनदायिनी हैं, उसमें सबसे प्रमुख है ऑक्सीजन गैस, उसे हम प्रा, प्राणदायिनी गैस भी कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं वायुमंडल के वायुमंडल का संगठन।
कंपोजिशन ऑफ द एटमॉस्फेयर वायुमंडल कई गैसों का मिश्रण है। गैसों के अतिरिक्त वायुमंडल में जलवाष्प तथा धूल के कण भी उपस्थित रहते हैं। सॉरी, कारण नहीं, कण है ये। तो जलवाष्प तथा धूल के कण भी उपस्थित रहते हैं। गैसें, वायुमंडल में विभिन्न प्रकार की गैसें पाई जाती हैं, ठीक है। और इसमें सबसे अधिक है नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद फिर argon, carbon dioxide, hydrogen, neon, helium, krypton, xenon, ozone आदि प्रमुख गैसें पाई जाती हैं। नाइट्रोजन गैस वायुमंडल में 78.09 परसेंट मात्रा में पाई जाती है, जबकि ऑक्सीजन जो है 20.99 परसेंट मात्रा में पाई जाती है। इसके बाद ऑर्गन है point nine four percent, carbon dioxide है point zero three percent, hydrogen है point zero one percent, neon point zero zero one eight percent, helium point zero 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 five percent, krypton point zero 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 one percent, xenon point zero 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 nine percent और ओजोन जब बहुत ही महत्वपूर्ण गैस है point zero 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 one percent. ठीक है, इस प्रकार इनके अलावा भी कुछ और गैसें हैं, लेकिन प्रमुख गैसें यही हैं। इनमें भी कुछ सक्रिय गैसें हैं और कुछ अक्रिय गैसें हैं। अक्रिय गैसों में सबसे अधिक मात्रा में ऑर्गन पाई जाती है, उसके बाद नियोन, क्रिप्टॉन, जीनोन आदि गैसें हैं। अब बात करते हैं ऑक्सीजन की। देखिए, ऑक्सीजन जो गैस है वो हम श्वास के द्वारा अंदर लेते हैं और बदले में कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं। तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में ऑक्सीजन गैस बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को सोखते हैं। तो इस प्रकार ऑक्सीजन हमारे लिए एक जीवनदायिनी गैस है या प्राणदायिनी गैस है। अब बात करते हैं जलवाष्प की।
जलवाष्प वायुमंडल में बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, पाई जाती है, अर्थात एक प्रतिशत से भी कम मात्रा में यह पाई जाती है। यह एक अस्थिर गैस है। इसके कारण ओस, कोहरा, बादल आदि बनते हैं। वृष्टि अर्थात वर्षण होता है। इंद्रधनुष तथा प्रभामंडल जैसे मनोरम आकाशीय दृश्य भी जलवाष्प के कारण ही दिखाई देते हैं। देखिए, जो जलवाष्प है यह बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती है और वायुमंडल में तो यह एक प्रतिशत से कम मात्रा में पाई जाती है, लेकिन धरातल के निकट यह एक से चार प्रतिशत के बीच में पाई जाती है। और आपने देखी कभी कभी देखा होगा, जब वर्षा होती है और साथ में सूर्य भी कभी कभी निकला रहता है तो उस समय एक इंद्रधनुष बनता है और कहाँ बनता है वो? सूरज के विपरीत दिशा में बनता है हमेशा। ये याद रखना, कहाँ बनता है? सूर्य के अपोजिट डायरेक्शन में बनता है। और कैसे बनता है? जब ये जो बूंद कण होती हैं उनसे टकराकर प्रकाश परावर्तित हो जाता है, जिससे इंद्रधनुष का निर्माण होता है। और जो ये प्रभामंडल यानी हेलो है, ये कभी-कभी आपने देखा होगा सूर्य और चंद्रमा के चारों ओर एक घेरा सा बन जाता है बादलों का, उसे ही कहते हैं प्रभामंडल या हेलो। और ये हमेशा चक्रवात का संकेत देता है प्रभामंडल, ठीक है, ये याद रखना। अब बात करते हैं धूलकण की। धूलकण धूलकण वायुमंडल की निचली परतों में रहते हैं। ये ठोस पदार्थ हैं, ठीक है। वायुमंडल में वायु की गति के कारण सूक्ष्म धूल के कण उड़ते रहते हैं। ये धूल के कण विभिन्न स्रोतों से प्राप्त होते हैं। इनमें सूक्ष्म मिट्टी, धूल, समुद्री नमक, धुएँ की कालिख, राख तथा उल्कापात के कण सम्मिलित हैं। धूल कण प्राय वायुमंडल की निचली परतों में ही रहते हैं। ये धूल कण हमारे जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। इनमें अधिकांश आर्द्रताग्राही केंद्र यानी कि हाइगो हाइग्रोस्कोपी न्यूक्ली बने होते हैं, जिन पर वायुमंडलीय जलवाष्प का संघनन होता है। इस प्रक्रिया में बादल बनते हैं तथा वर्षा होती है। देखिए, जो ये धूलकण होते हैं, जो ये वायुमंडल में उड़ते रहते हैं, ये हमारे लिए वर्षा कराने में सहायक होते हैं। कैसे सहायक होते हैं? देखिए, जब अधिक तापमान के कारण जल वाष्पित होकर ऊपर उठता है तो जो जलवा जलवाष्प है, इन धूल कणों के चारों ओर संघनित हो जाती है और एक बादलों का निर्माण करते हैं और बाद में यही बादल वर्षा कराते हैं, वर्षा करते हैं। तो बादल क्या है? वाष्प का ही एक रूप है जो ऊपर जाकर धूल कणों की सहायता से संघनित हो जाते हैं। ठीक है? तो धूल कण जल वाष्प के लिए जलग्राही नाभिकों यानी कि हाइग्रोस्कोपी न्यूक्ली का काम करते हैं। तो इस प्रक्रिया से बादल बनते हैं और वर्षा होती है। सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय आकाश में इस प्रकार छाई लाली को प्रभात यानी डाउन तथा गोधूली बेला को ट्विलाइट कहते हैं। देखिए, धूलकण सूर्यताप को रोकने तथा उसे परावर्तित करने का कार्य भी करते हैं। ये सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय आकाश में लाल और नारंगी रंग की छटाओं का निर्माण करते हैं। आपने देखा हो ना, जब सुबह और शाम के समय सूर्य कुछ बड़ा दिखाई देता है और लाल पन पे दिखाई देता है, उसका कारण ये धूलकण ही होते हैं। धूलकण जो है उसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देते हैं जब, क्योंकि सुबह और शाम के समय वायुमंडल में जो सूर्य किरणें हैं वो ज़्यादा दूरी तय करके आती हैं, तो उससे सूर्य का जो आकार है बड़ा दिखता है और लाल दिखाई देता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर हम पढ़ेंगे वायुमंडल की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ the atmosphere. आज के लिए बस इतना ही। Thank you.